हाय फ्रेंड्स, आप सभी का आपके अपने YouTube channel upscinfo24 में स्वागत है। तो दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और खुश होंगे। फ्रेंड्स, ये जो वीडियो है PGT History का practice set 46 है। तो अगर आप TGT-PGT और LT grade की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। दोस्तों, इस वीडियो में आपको जो BPSC का एग्जाम हुआ है अभी तक का, उसी का जो history का पार्ट है उसी को कराया जा रहा है। तो अगर आप history में इंटरेस्ट रखते हैं, history में आपकी रुचि है, तो आप ज़रूर इस वीडियो को देखें। तो स्टार्ट करते हैं आज का पहला नंबर क्वेश्चन, जो 61 नंबर से शुरू होगा। क्वेश्चन है, नालंदा विश्वविद्यालय किसके लिए प्रसिद्ध था? नालंदा विश्वविद्यालय किस लिए विश्व प्रसिद्ध था, ये बताना है। ऑप्शन ए है चिकित्सा विज्ञान के लिए, बी है तर्कशास्त्र के लिए, सी है बौद्ध धर्म दर्शन के लिए, डी है रसायन विज्ञान के लिए। तो आंसर हो जाएगा आपका बौद्ध धर्म दर्शन के लिए विश्व प्रसिद्ध था। जो नालंदा विश्वविद्यालय था वो किसके लिए प्रसिद्ध था? तो आंसर हो जाएगा बौद्ध धर्म दर्शन के लिए प्रसिद्ध था। और ये आप देख रहे हैं बयालीसवीं बीपीएससी प्री उन्नीस सौ अंठानवे में पूछा गया क्वेश्चन है। व्याख्या वही चीज़ है कि यह बौद्ध दर्शन के लिए जो नालंदा विश्वविद्यालय था यह बौद्ध दर्शन के लिए विश्व प्रसिद्ध था। उसी के लिए, उसी के अध्ययन के लिए चीनी यात्री ह्वेनसांग यहाँ आया था। तो चीनी यात्री जो है ह्वेनसांग आया था, ये हर्षवर्धन के शासनकाल में, इसको भी आप याद रखिएगा। आगे चलते हैं, 42 नंबर क्वेश्चन है आपका, और आप ये क्वेश्चन देख रहे हैं कि 2005 में पूछा गया है बीपीएससी में। क्वेश्चन क्या है, मध्यकालीन भारत में मनसबदारी व्यवस्था क्यों लागू की गई थी? मध्यकालीन भारत में जो मनसबदारी व्यवस्था थी वो क्यों लागू की गई थी, ये आपको बताना है। ए है राजस्व एकत्र करने हेतु, बी है सैनिकों की सुविधा, सुविधा से भर्ती हेतु, सी है आपका धार्मिक सद्भाव की स्थापना हेतु, डी है स्वच्छ प्रशासन सुनिश्चित करने के लिए, ई है उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। तो 62 का जो आंसर है दोस्तों वो जाएगा आपके बी के साथ, सैनिक की सुगमता से भर्ती हेतु। किसके सुगमता से? सैनिक के सुगमता से भर्ती हेतु क्या किया गया था? मनसबदारी व्यवस्था लागू की गई थी। ऑप्शन बी आपका सही है। व्याख्या देख लीजिए, मनसबदारी व्यवस्था एक विशिष्ट प्रशासनिक व्यवस्था थी जिसका प्रचलन मुगल शासक अकबर द्वारा किया गया था। तो ये मनसबदारी व्यवस्था का प्रचलन किसके द्वारा किया गया था? तो आंसर हो जाएगा अकबर द्वारा किया गया था। मनसब द्वारा तीन बातें निर्धारित होती थी। जो मनसब दिया जाता था उसके द्वारा जो है तीन बातें क्या की जाती थी, निर्धारित की जाती थी। पहला जो था पदाधिकारी का वरीयता क्रम था, मतलब पद में क्या आपका क्रम है उसको निर्धारित किया जाता था।
वेतन होता था और तीसरा सैनिक उत्तरदायित्व होता था। तो ये जब मनसबदारी मिलता था तो ये तीन चीज़ें आपको निर्धारित होती थी कि आपका क्या पद है, आपको वेतन क्या मिलेगा, मनसब क्या मिलेगा और आपका सैनिक उत्तरदायित्व क्या है, इस बारे में मतलब जिक्र रहता था। आगे है, सैनिक उत्तरदायित्व में मनसबदार को अपने मनसब के अनुसार सैनिकों को रखना पड़ता था। इस व्यवस्था से राज्य ने सैनिकों के प्रत्यक्ष भर्ती और रख रखाव के उत्तरदायित्व मनसबदारों पर डाल दिया था, जिसके बदले में मनसबदार को नगद या जागीर प्रदान की जाती थी। आगे चलते हैं, तिरसठ नंबर क्वेश्चन है और ये आपका बीपीएससी उन्नीस सौ छियानवे में पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन है कि निम्न नीचे दो वक्तव्य दिए गए हैं जिनमें एक कथन ए है और दूसरा कारण आर है। दोनों को ध्यानपूर्वक पढ़ें और आंसर दें। कथन ए कह रहा है कि बारहवीं शताब्दी के अंत तक नालंदा महाविहार का पतन हो गया। ये कह रहा है, कारण कह रहा है महाविहार को राजकीय प्रश्रय मिलना बंद हो गया था। तो इसमें से कौन सा कथन सही है ये आपको बताना है। तो उपयुक्त कह रहा है उपयुक्त दोनों वक्तव्यों को के संदर्भ में लिखित में कौन सा सही है ये आपको बताना है। तो इसमें जो सही हो जाएगा दोस्तों वो बी सही हो जाएगा। दोनों ए और आर दोनों सही हैं, परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है। क्यों? क्योंकि इसमें देखिए दोनों कथन सही है, लेकिन जो आर है वो ए की सही व्याख्या नहीं करता। ऑप्शन आपका जाएगा बी के साथ। इसमें क्या था कि बारहवीं शताब्दी के अंत तक नालंदा महाविहार का पतन हो गया। महाविहार को राजकीय प्रश्रय मिलना बंद हो गया, इसलिए पतन हो गया। कारण भी सही है, लेकिन उसका व्याख्या आगे कुछ नहीं किया गया कि क्यों बंद हो गया, उसका क्या रीजन था और कुछ व्याख्या नहीं किया गया है। तो ऑप्शन बी आपका सही है। व्याख्या देख लेंगे तो आपको क्लियर मिल जाएगा आंसर। नालंदा में एक विख्यात बौद्ध पीठ एवं विश्वविद्यालय था। नालंदा क्या था? नालंदा एक विश्वविख्यात जो था, विख्यात बौद्ध पीठ एवं विश्वविद्यालय था। यह दक्षिण बिहार में राजगीर, जिसको वर्तमान में राजगृह कहा जाता है, के निकट स्थित था। पांचवीं सदी के मध्य गुप्तों के समय में नालंदा स्थित विश्वविद्यालय अस्तित्व में आया। बारहवीं सदी के अंत तक मुस्लिम आक्रमण के फलस्वरूप महाविहार का पतन हो गया। बंगाल के पाल शासकों द्वारा विक्रमशिला, कौन सा? विक्रमशिला विश्वविद्यालय को संरक्षण देने के फलस्वरूप नालंदा का जो महत्व है वो घट गया। ये आपको ध्यान में रखना है।
चौसठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं, प्रथम मगध साम्राज्य का उत्कर्ष किस शताब्दी में हुआ? प्रथम मगध साम्राज्य का उत्कर्ष किस शताब्दी में हुआ? ईसा पूर्व चौथी शताब्दी में, ईसा पूर्व छठी शताब्दी में, ईसा पूर्व दूसरी शताब्दी में, ईसा पूर्व पहली शताब्दी में। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा चौसठ का? तो बी के साथ इसका आंसर जाएगा दोस्तों, चौसठ का बी, ईसा पूर्व छठी शताब्दी में क्या हुआ? प्रथम मगध साम्राज्य का उत्कर्ष हुआ। और क्वेश्चन भी पूछा था आपका कि प्रथम मगध साम्राज्य का उत्कर्ष किस शताब्दी में हुआ? तो छठी शताब्दी ईसा पूर्व में सोलह महाजनपद भी इसी में आए, आपको इसको याद रखना है। आगे इसका व्याख्या में कुछ नहीं है, वही चीज़ है कि प्रथम मगध साम्राज्य की महत्ता का वास्तविक संस्थापक राजा बिंबिसार था। कौन था? राजा बिंबिसार था। और इसका शासनकाल देखेंगे तो 544 से चार सौ बानवे ईसा पूर्व है। जब ईसा पूर्व की बात होती है तो घटते क्रम में हो जाता है, इसको भी ध्यान में रखने की बात है। आगे देखते हैं, पैंसठ नंबर क्वेश्चन है आपका, मगध की राजधानी कौन थी? मगध की राजधानी इसमें से कौन है? पाटलिपुत्र, वैशाली, गिरिव्रज या राजगिरी, चंपा। ये कह रहा है उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। तो इसमें आपको देखने को मिल रहा होगा कि पाटलिपुत्र भी जो है मगध की राजधानी रही है और गिरिव्रज भी रहा है, तो दो रहे हैं, तो इसलिए ऑप्शन आपका ई के साथ जाएगा, ई आपका सही होगा। व्याख्या देख लेते हैं, दिए गए विकल्पों में दो विकल्प ए और बी सही है। ठीक है, मगध की राज मगध की आरंभिक राजधानी गिरिव्रज थी, बाद में उदयन ने पाटलिपुत्र को राजधानी बनाया, जो गुप्त काल तक मगध की राजधानी बनी रही। मगध साम्राज्य पर शासन करने वाले प्रथम राज राजवंश के विषय में बौद्ध ग्रंथों एवं पुराणों में अलग अलग विवरण मिलता है। पुराणों के अनुसार मगध पर शासन करने वाला पहला राजवंश जो है जिसे बृहद्रथ वंश कहते हैं। अगर पुराणों की बात करें तो पुराणों के अनुसार जो मगध पर शासन करने वाला पहला राजवंश जिसे बृहद्रथ वंश था, तो बृहद्रथ वंश माना जाता है पुराणों के अनुसार। इस वंश का पहला राजा जरासंध था, गिरिव्रज को अपनी राजधानी बनाया। आगे चलते हैं, छियासठ नंबर क्वेश्चन बात कर लेते हैं। प्राचीन महाजनपद मगध की प्रथम राजधानी कौन सी थी? प्राचीन महाजनपद जो मगध था उसकी प्रथम राजधानी कौन थी, ये आपको बताना है। ऑप्शन ए है पाटलिपुत्र, बी है वैशाली, सी है चंपा, डी है अंग और ई है उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। तो मगध की जो पहली राजधानी थी वो आपका ई हो जाएगा, उपयुक्त में से कोई नहीं या उपयुक्त में से एक से अधिक, तो आंसर ई के साथ जाएगा। और व्याख्या ऊपर देख लीजिएगा, इसमें गिरिव्रज रहना चाहिए, तो गिरिव्रज नहीं है क्योंकि गिरिव्रज पहली राजधानी थी। यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा, मगध की आरंभिक राजधानी गिरिव्रज थी, तो गिरिव्रज ऑप्शन में है नहीं, तो आंसर ई के साथ जाएगा। और उसके बाद उदयन ने बनाया था पाटलिपुत्र को, तो पाटलिपुत्र दिया है इसलिए आंसर आपका ई के साथ जा रहा है। सिक्सटी सेवन नंबर क्वेश्चन है, नंद वंश के पश्चात मगध पर किस राजवंश ने शासन किया? नंद वंश के बाद मगध पर किस राजवंश ने शासन किया ये बताना है। तो इसका आंसर क्या होगा? मौर्य, शुंग, गुप्त, कुषाण। तो आंसर इसका जाएगा दोस्तों सड़सठ का एक के साथ जाएगा मौर्य वंशों ने। नंद वंश के घनानंद जो था उसका, उसको मारकर मौर्य, चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य वंश की स्थापना की थी। ऑप्शन ए आपका सही है। व्याख्या देख लीजिए। नंद वंश की स्थापना शिशुनाग वंश का अंत करके की गई थी। नंद वंश में कुल नौ राजा थे। कितने राजा थे? तो नौ राजा हुए, जिसमें पहला है उग्रसेन, जिसे पुराणों में महापद्म कहा गया है। उग्रसेन को पुराणों में क्या कहा गया है? तो महापद्म कहा गया है। पंडुक, पंडुगति, भूतपाल, राष्ट्रपाल, गोविपाषाण, दस सिद्ध, कैवर्त और धननंद या धनानंद था। नंदवंश ने जनता से बलपूर्वक धन वसूला था। छोटी छोटी वस्तुओं पर भारी कर लगाने के कारण जनता शासकों के विरुद्ध हो गई थी। जो नंदवंश थे, नंदवंश के शासक थे, उन्होंने बलपूर्वक धन वसूला और छोटी छोटी वस्तुओं पे कर भी लगाया, जिस कारण से जो मगध की जनता थी उससे क्या हो गई, नाराज हो गई, नाखुश हो गई और चारों ओर घृणा एवं असंतोष का वातावरण व्याप्त हो गया। इसी का लाभ उठाकर चंद्रगुप्त मौर्य एवं चाणक्य ने धननंद की हत्या कर नंदवंश का क्या कर दिया, अंत कर दिया। अतः स्पष्ट ए सही है, मतलब आंसर ए सही है। धनानंद रहेगा या नंद धननंद रहेगा, इसको आप जरूर नोट कर लीजिएगा। आगे देखिए, जिसके ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य को विशिष्ट रूप से वर्णन हुआ है वह है। जिसके ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य का विशिष्ट रूप से वर्णन हुआ है वह है कौन है? भाष्य है, क्षुद्रक है, विशाखदत्त है, अश्व घोष है। तो इसका जो आंसर है दोस्तों वो सी के साथ जाएगा आपका, विशाखदत्त है। विशाखदत्त ने मुद्रा राक्षस में इस बात का जिक्र किया है। व्याख्या देख लीजिए। विशाखदत्त कृति मुद्रा राक्षस में से चंद्रगुप्त मौर्य के विषय में विस्तृत सूचना प्राप्त होती है। इस ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य को नंदराज का पुत्र माना गया है।
मुद्रा राक्षस में चंद्रगुप्त को वृषल या कुलहीन भी कहा गया है। तो इस ग्रंथ में जो विशाख दत्त की मुद्रा राक्षस है, इसमें चंद्रगुप्त मौर्य को वृषल या कुलहीन भी कहा गया है। अठारहवीं शताब्दी में ढूंढी राज ने मुद्रा राक्षस पर टीका लिखा था। तो ढूंढी राज जो थे, ढूंढी राज, उन्होंने मुद्रा राक्षस पे टीका लिखा है, इसको याद रखिएगा। मुद्रा राक्षस के अतिरिक्त विशाख दत्त के दो अन्य रचनाएं का भी उल्लेख प्राप्त होता है। तो विशाख दत्त के अलावा, विशाख दत्त ने मुद्रा राक्षस के अलावा और कौन कौन सा पुस्तक लिखा है, तो उसमें एक है देवी, देवी चंद्रगुप्तम और दूसरा है अभिसारी, अभिसारिका वंचित या इसे कहते हैं अभिसारिका बंधिक। ये दोनों पुस्तक किसके हैं, तो विशाख दत्त के हैं। तो इस तरह तीन पुस्तकें उनके हो गए। आगे चलते हैं, 69 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से मगध का कौन सा राजा सिकंदर महान के समकालीन था? कौन सा राजा जो था सिकंदर महान के समकालीन था? महापद्मनंद, धननंद, सुकल्प, चंद्रगुप्त मौर्य। तो इसमें से जो आंसर हो जाएगा दोस्तों चंद्रगुप्त मौर्य हो जाएगा। ये क्या था, जो है सिकंदर महान का समकालीन था। ऑप्शन डी के साथ जाएगा, तो ऑप्शन डी कर लीजिएगा। और एक आपका इस समय समकालीन शासक पूछा है, सॉरी, तो इसमें शासक में आपका जो आंसर जाएगा उस समय शासक तो यही था धनानंद, ठीक है। राजा पूछा है, ठीक है। मगध का कौन सा राजा सिकंदर महान के समकालीन था? तो राजा इस समय चंद्रगुप्त मौर्य तो बाद में बनता है, लेकिन उस समय अगर बात करें तो ये धनानंद था, ये भी आप याद रखेंगे, लेकिन ऑप्शन में दोनों देना चाहिए था तो सही हो जाता, लेकिन आप धनानंद कर लेंगे। व्याख्या देख लीजिए। महापद्मनंद के उत्तराधिकारियों की संख्या पुराणों तथा बौद्धों ग्रंथों में आठ मिलती है। इस वंश का अंतिम शासक धनानंद था, जो सिकंदर का समकालीन था। उसे यूनानी लेखकों ने अग्रमिज कहा है। जेनोफोस उसे बहुत धनाढ्य व्यक्ति बताता है। भद्रशाल उसका सेनापति था। तो इस तरह देखिए, अभी हम ऊपर पढ़े थे तो उसमें नौ दिया था, इसमें क्या है आठ दिया है। आठ जैसे पुराणों में जो है आठ और बौद्ध ग्रंथों में आठ मानता है और उस तरह नौ है। तो इसको भी आप पे याद रख कर चलिएगा कि हाँ कहीं कहीं नौ और कहीं कहीं आठ दिया गया है। लेकिन नंदवंश में कुल जो शासक है वो राजा जो नौ माने गए हैं, तो उसको भी आपको याद रखकर चलना है कि कन्फ्यूजन नहीं होना है, कन्फ्यूजन वाले क्वेश्चन पूछते नहीं हैं। आगे चलते हैं। पाटलिपुत्र में स्थित चंद्रगुप्त का महल मुख्यतः बना था। पाटलिपुत्र में स्थित जो चंद्रगुप्त मौल महल बना था वो किसका था? तो लकड़ियों का था। ऑप्शन सी आपका सही है, ऑप्शन सी ए आंसर कर लीजिएगा। व्याख्या देख लीजिए।
बिहार में पटना के समीप बुलंदी बाग एवं कुम्रहार में की गई खुदाई से मौर्य काल के लकड़ियों के विशाल भवनों के अवशेष प्रकाश में आए हैं। इन्हें प्रकाश में लाने का श्रेय स्प्यूनर महोदय को है। किसको है? तो स्प्यूनर महोदय को है। बुलंदी बाग से नगर के परकोटे के अवशेष एवं कुग्रहार से राजप्रसाद के अवशेष प्राप्त हुए हैं। तो फ्रेंड्स, ये थे दस क्वेश्चन जो बीपीएससी एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन हैं और आने वाले समय में आने की इनकी संभावना है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं दोस्त तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद साथियों।